एंड्रोइट सीखना अब हो गया है और भी असान क्योंकि हम लेके आते हैं हर रोज आपके लिए नितने पार्कास्ट और आपकी तमाम तर कुई रिसका रिपलाएं तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइब और बच आईए हमारे चैनल का हिस्सा और हासिल कीजिए धेर सारी मालूमात Only on Android Blind Cafe हाई दोस्तों मैं हूँ अमजद और जी बोर्ड सीरीज का दूसरा पार्कास्ट लेकर आया हूँ जिसमें हम आपको जी बोर्ड में कुछ लेंगविजिस को सेलेक्ट कैसे करना है वो बताएंगे यह सब करने से पहले फिर वो ही रिक्वेस्ट के Android Blind Cafe YouTube चैनल आपका अपना चैनल आपके लिए रोज नितने पार्कास्ट के साथ हम आते हैं आप हमारे YouTube चैनल को सबस्क्राइब करें और इसका हिस्सा बन जाए ताके जब भी कोई पार्कास्ट अपलोड हो आप इसको बाएसानी सुन सकें तो दोस्तो शुरू करते हैं आज का पार्कास्ट तो दोस्तो पिछले पार्कास्ट में जब हमने सेटिंग कम्पलीट की थी जी बोड को इनेबल कर लिया था तो हम जी बोड से बाहर आगे थे आटोमेटिकली उसके बाद हम एक बार फिर एप्स में गए और हमने जी बोड के आइकन पर double tap किया double tap जो ही हमने किया तो हम setting windows में आ चुके हैं so setting windows में हम left to right swipe करते हैं हमें जो swipe करते हुए सबसे पहले number पर जो चीज मिली है वो है इनिशली जब हम लोग keyboard enable कर लेते हैं और हम कोई language set नहीं करते तो उस वक्त English language us qrty जो qrt keypad भी कहा जाता है इसे वो language जो है वो select होती है और keyboard type भी यह select हुआ होता है हम इस पर double tap करते हैं और यहाँ पर हमें ठीक है उसने हमें बता दिया कि अब आपकी जो language है इस वक्त आपने कोई चुके language हमने अपने पास से कोई set नहीं कर रखी तो हमारे पास जो language उन्होंने set करके दी है या फिर यूं कहें कि जो default में set है वो English us qrty set है qrty language set है keyboard का layout qrty है और us English set है हमारे पास हम कुछ और languages अपने keyboard में enable करना चाहते हैं for example मेरे काफी सारे दोस्त ऐसे हैं जो मुझे Hindi में message करते हैं और मैं उनके Hindi messages सुनना और उनको reply करना पसंद करता हूं तो मैं अपने keyboard में Hindi language select करूंगा लेकिन Hindi में एक type है जिसको बोलते हैं transliteration mode transliteration mode में दोस्तों क्या होता है कि हम लोग अपने normal alphabets को use करके कोई भी language लिख सकते हैं for example अगर मैं transliteration mode में Hindi select कर लेता हूं तो मैं type alphabet English के ही करूंगा for example मैं type करता हूं आपका क्या हाल है मैं यह type करूंगा जैसे हम roman में अपने message type करते हुए लिखते हैं लोगों को तो उसी तरह से मैं लिखूंगा आपका क्या हाल है डबल एपी आप या फिर एपी आप का के ए और स्पेस और क्या के आई ए एच ए एल हाल स्पेस के बाद जो ही मैं यह type करूंगा आप देखेंगे के edit field में यह सब हिंदी में लिखा जाएगा तो इस चीज को हम लोग टेक्निकली बोलते हैं ट्रांस लेटरेशन मोड तो अब जबके कीबोर्ड की लुक इसका ले आउट और कुछ फीचर भी चेंज हो चुके हैं तो मैंने सोचा कि इसको अपडेट किया जाए और आपको कुछ ने फीचर की जानकरी दी जाए और किस तरह से यह उपरेट होने हैं यह बताया जाएं जबके हमारे पुराने पाड़कास्ट भी यूट्यू लुक पे अवेलिबल हैं थोड़ सी चेंज जिस जो आई हैं हम उन चीजों को अब कवर करेंगे फुल चीजों को हम लोग कवर नहीं करेंगे तो आएए हम ट्रांसलेटरेशन में हिंदी को सिलेक्ट करते हैं अब हिंदी कैसे सिलेक्ट होगी तो हम लोग इस विंडों में हैं जहां क्योवर्टी कीपैड के बारे में हमें बताया गया और लैंग्विज है यूएस हम स्वाइप करते हैं एड कीबोर्ड बटन हमें मिला है जो बाटम के करीब राइट साइट पे भी है अगर आप स्वाइप नहीं करते तो आप वहाँ पर इसको तलाश कर सकते हैं या फिर इसको ढूंड सकते हैं मैं इस पर डबल टैप करूँगा मैंने इस पर डबल टैप किया और देखते हैं अब हमारे पास क्या इन्वाइर्मेंट आ चुका है मैं उपर से इसको आपको दिखाता हूँ 3.5GV Suggested Urdu Pakistan यह इन्होंने Suggestion में मुझे दी है क्यूंकि मैं पाकिस्तान में हूँ तो वो Country Based कुछ Suggestion भी देते हैं कि जो हमारी Country Language है हमारी National Language है वो उर्दू है तो उन्होंने Suggestion में हमें उर्दू Language को सेट करने की Option दी है कि हम उर्दू language को भी select कर सकते हैं लेकिन मैं उर्दू language select नहीं करने वाला जैसा कि मैंने बोला कि मेरी English पहले से selected है तो मैं इसके बाद दूसरी language Hindi select करूंगा तो देखते हैं इसके नीचे क्या है English US वो है जो पहले से selected है उसके बाद एक नई heading आई है all languages उसमें वो ही drop down list जो के पहले से आपको मिलती थी और उसमें आप कोई language ढूंड के select कर लेते थे वो ही environment अब आपको यहां मिलने वाला है तो मैं एक बार फिर यहां swipe करके जहां मैंने उपर पहली language select कर रखी है उसके बाद आपको दिखाता हूँ कैसा environment रहेगा all languages header all languages header उसके सबसे पहले उपर notification से नीचे suggestion उर्दू पाकिस्तान उसके नीचे वो language जो already selected है US English और उसके बाद all languages का header आया है हमारे पास यहां drop down list है तो आईए list को थोड़ा सा देखते हैं दो चारा item जी तो आपने कुछ languages देखी जो के list में है और इस तरह यह languages जो है यह hundred से अबब languages की एक list है जो के हम लोग यहां use कर सकते हैं तो इन में आपको कुछ languages के अंदर आपको बताया जाएगा Arabic या फिर उर्दू या फिर हिंदी इसमें आपको बताया जाएगा two variants यानि variants का मतलब यह के दो तरहा की language है अगर हिंदी में हम जाएंगे तो वहां पर भी two types of variants यानि दो तरहा की हिंदी है ठीक है एक हिंदी होगी हिंदी और एक है English जो के हिंदी लहजे में English जो के बोली जाती है Indian English के नाम से भी उसको जाना जाता है वह English कहलाती है तो वह भी इसके अंदर आएगी तो दोस्तों अब आपको बताते हैं कि हम Translation mode में हिंदी कैसे select करेंगे तो दोस्तों हिंदी टू वेरियंट्स अवेलेबल इन्होंने बताया है तो मैं आपको दिखाता हूँ इसमें कौन कौन से दो वेरियंट्स है दो वेरियंट्स इन्होंने बताया है मैं हिंदी पे डवल टाप करता हूँ अब हिंदी के अंदर जो इसका एंवायर्मेंट है उसमें देखते हैं हमें क्या चीज़ें कौन-कौन से आप्शन मिलेंगी यहां हमने हिंदी को एड किया है अब हम देखते हैं कि फर्दर हमें ट्रांसलेटेशन मोड को आउन करने के लिए क्या करना पड़ेगा देखें हमने पहले लेंग्विज को एड कर लिया था हिंदी को हमने हिंदी को एड कर लिया था एज़ा लेंग्विज और उसके बाद हम लोग ने फिर एड की बोर्ड में गए और वहां पर जाने के बाद हमने दुबारा से हिंदी को एक्सेस किया और हिंदी पर डबल टाइप किया तो हमें वहां पर आप्चन मिली लिए हिंदी एबी सी तो हिंदी एबी को हम स्लेक्ट करते हैं, हमने ABC हिंदी को जो है वो स्लेक्ट कर लिया है, और इसको स्लेक्ट करने के बाद एड का बटन यहां पर हमें बॉटम पर मिला है, उसको हम एड कर लेते हैं, इस तरह से पहले हमने हिंदी लेंग्विज को स्लेक्ट किया, हिंदी लेंग्विज जब हम हमारे पास आ गई उसके बाद दुबारा से हम लोगों ने लिस्ट में एड की बोर्ड को सेलेक्ट किया फिर हिंदी में गए और हिंदी में फिर वहां पर हम लोगों को हिंदी चुके अलेडी सेलेक्टेड था तो हिंदी के अंदर हमें ट्रांसलेटेशन मोड के लिए हिंदी ABC भी बिल गया जिसको हमने डबल टैप करके उसके बाद नीचे बॉटम पे Cancel और Add का बटन था उसमें से हमने Add के बटन को प्रेस किया तो हमारी Hindi ABC Select हो चुकी है तो दोस्तों अब आपको दिखाते हैं कि ये Hindi ABC काम कैसे करती है हम WhatsApp में गए और हमारा Android Blind Cafe का ग्रूप है मैं कुछ यहां पर टाइप करूँगा mayı आपको अपको पर हम बाद़ आपको एर आपाऊ एर भाए खर, इड़ प्रूप हे आपको कि मैंचे लिप से मिझा अबड़। हम जन'T ह। इज थले फिशça लिग हे न पर टनिनीनीनीनीनीनीनीनीनीनीनीटी लिए। हम द्ड़। मैंने जैसे के बोला था कि मैं English alphabet को यूज़ करके मैं टाइप करूँगा मैंने तो English में ही टाइप किया लेकिन जब वो टाइप हुआ वहाँ पर तो वो Hindi alphabets में Hindi language में वो टाइप हुआ अब जबके यहां recording हो रही है मैं languages change करता हूँ तो वो languages को बोलता नहीं है का कौन सी language change हुई है लेकिन जब recording नहीं हो रही होगी आप next language का बटन दबाएंगे तो जो ही कोई language change होगी focus में आएगी तो वो बताएगा कि English ABC, Hindi ABC या Hindi जो भी language focus में आएगी उर्दू ABC भी है वहाँ पर लेकिन पहले आपने जब भी करना है मैं फिर एक बार बताऊंगा कि पहली बार में जब आप languages में जाएंगे तो आप इसको पाड़कास्ट को फालो करेंगे पहले आपको English selected मिलेगी उसके बाद आपने add keyboard करना है वहाँ से language पहले select करनी है और ok करना है या add करना है दुबारा से फिर आपने add keyboard में जाना है फिर उसी language में जाना है जिसको आपने select किया था वहाँ फिर आपको ABC वाली मिलेगी language फिर आप वहाँ से जब select कर लेंगे तो आप वहाँ से back हो जाएं और जहां पर आप फिर typing करेंगे करना चाहते हैं वहाँ पर आप अपने keyboard को launch करें और keyboard launch करने के बाद space bar के साथ ही left side पे next language का बटन आप double tap करके दबाएंगे यह single tap पे नहीं है तो जब आप करेंगे तो आपकी इन्शाला होपुली आपकी languages जो हैं वो काम करेंगी तो यह था हमारा आज का पाड़कास्ट जो के हमने keyboard यानी keyboard के नए features के साथ या नए configuration कैसे करनी है ट्रांस्लेटेशन मोड की उसके साथ आपको दिया होफुली हमारा यह पाड़कास्ट आपको पसंद आएगा और आप हमारे YouTube चैनल यानी Android Blind Cafe को subscribe करेंगे और जो वीडियो आप देखें अगर आपको अच्छा लगे तो आप like भी जरूर करेंगे तो मुझे दीजिए इजादर किसी अगले पाड़कास्ट के लिए फिर मिलेंगे बाई Android सीखना अब हो गया है और भी आसान क्योंकि हम लेके आते हैं हर रोज आपके लिए निपने पाड़कास्ट और आपकी तमाम तर कुई रिसका रिपलाएं तो जल्दी से कीजिए सब्सक्राइब और बच जाए हमारे चैनल का हिस्सा और हासिल कीजिए धेश सारी मालूमात Only on Android Blind Cafe